आखिरकार लंबे समय के बाद हाईकोर्ट में reet लेवल 1 से जुड़े मामले की सुनवाई पूरी हो चुकी है और हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख दिया है। ऐसे में अब प्रदेश के करीब 4000 युवा जो लेवल 1 में नियुक्ति की मांग को लेकर लंबे समय से संघर्ष कर रहे हैं, उनको अब हाईकोर्ट के फैसले का इंतजार है। सुबह साढ़े दस बजे से जो सुनवाई शुरू हुई थी वह शाम तक चलती रही। हाईकोर्ट की ओर से याचिकाकर्ताओं को साथ ही चयनित अभ्यर्थियों को सुना गया। बोर्ड के वकील और बोर्ड अध्यक्ष भी इस सुनवाई में मौजूद रहे। आपको बता दें कि सुनवाई के दौरान बोर्ड अध्यक्ष जो मेजर जनरल आलोक राज हैं, वह भी कोर्ट के अंदर सुनवाई में मौजूद रहे। बोर्ड की ओर से एक एफिडेविट पेश किया गया है। आपको बता दें कि इस मामले में हाईकोर्ट की ओर से बोर्ड से जवाब मांगा गया था कि बोर्ड की ओर से आयोजित भर्ती परीक्षाओं में प्रश्नों को लेकर आखिर इतनी गफलत क्यों होती है, क्यों हर बार जो सवाल हैं उनको बदला जाता है, आपत्तियां इतनी ज्यादा क्यों आ रही है। इसके जो सवाल हाईकोर्ट ने पूछा था उसका जवाब बोर्ड ने पेश किया है। बोर्ड ने एक एफिडेविट पेश किया है जिसमें यह कहा है कि बोर्ड की ओर से पिछले 3 साल में 178 भर्ती परीक्षाओं का आयोजन करवाया गया है और हर भर्ती परीक्षा में यदि औसत बात की जाए तो 2 से लेके 15 सवालों तक आपत्तियां दर्ज कराई जाती हैं। किसी के जवाब हैं वह 2 से 3 होते हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ जो कुछ सवाल होते हैं उसमें जो उत्तर है वह सही नहीं होता है। ऐसे में औसतन 2 से 15 सवालों पर आपत्तियां दर्ज करवाई जाती हैं। इसके साथ ही बोर्ड को highcourt hicourtjaipur की जो फटकार है उसका भी सामना यहां पर करना पड़ा। आपको बता दें कि बोर्ड ने अपना पल्ला झाड़ने के लिए हाईकोर्ट में RPSC का उदाहरण दिया। उसने अपना पल्ला झाड़ते हुए RPSC पर आरोप लगाए कि बोर्ड से ज्यादा सवालों पर तो RPSC की भर्ती परीक्षाओं में आपत्तियां लगाई जाती हैं। उनके प्रश्न पत्र से लेकर उत्तर कुंजी तक के सवाल हैं वो जो घेरे में हैं, जो सवालिया घेरे हैं उसमें आते हैं। इस पर कोर्ट ने हालांकि बोर्ड को कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन जो कोर्ट की मंशा थी वो ये थी कि बोर्ड की ओर से जो भर्ती परीक्षाएं करवाई जा रही हैं उसमें आखिर प्रश्नों को लेकर इतने सवाल क्यों खड़े हो रहे हैं, इसको लेकर उनका जो सवाल था। आपको बता दें कि लेवल 1 की सुनवाई पूरी हो चुकी है। अगर प्रार्थी की अगर बात की जाए तो प्रार्थी की ओर से अधिवक्ता, यहां पर बात कर लेते हैं कि प्रार्थियों की ओर से अधिवक्ता विज्ञान शाह आरपी सैनी की ओर से यहां पर मामले में पैरवी की गई थी, तो वहीं बोर्ड की ओर से नलिन नारायण हैं, उन्होंने हाईकोर्ट में अपना पक्ष रखा था। इसके साथ ही सरकार की ओर से डबल एजी की ओर से इस मामले में पैरवी की गई है। ऐसे में अब लेवल वन के करीब 6000 अभ्यर्थियों को हाईकोर्ट के फैसले का इंतजार है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड अपना पल्ला झाड़ने के लिए अब कोर्ट में RPSC को घसीटता हुआ नजर आ रहा है। तो अब देखना होगा कि हाईकोर्ट का फैसला क्या रहता है और जो पिछले तीन सालों में भर्ती परीक्षाएं बोर्ड की ओर से करवाई गई है एक सौ अठहत्तर, उसका जो एफिडेविट पेश किया गया है उस पर कोर्ट क्या रुख अपनाता है। आप देखते रहिए the Nagari news. मैं हूं ललित वर्मा।